हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ हरी धनिया की चटनी की रेसिपी। बहुत ज़्यादा आसान, बहुत ज़्यादा टेस्टी। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम मिक्सर जार में ढेर सारी हरी धनिया की पत्तियाँ ले लेते हैं। तो तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने हरी धनिया के साथ उसकी डंठल भी ली हुई है। अच्छे से धुल करके हरी धनिया को, उसकी डंठल को भी काट करके ले लीजिएगा। चार से पाँच कड़ी पत्ते डाले हुए हैं और लगभग चार से पाँच इसमें लहसुन की कलियाँ हैं। आप जितना तीखा खाते हैं उस हिसाब से हरी मिर्च डाल लीजिएगा। मैंने यहाँ पर चार हरी मिर्च ली है। अब यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे। इन सभी चीज़ों को डालने के बाद इसमें दो बड़े चम्मच पानी डाल लेंगे। अब अच्छी तरीके से मिक्सर जार में डाल करके इसे अच्छे से बिल्कुल इसका एक फाइन पेस्ट बना लेंगे ताकि इसमें कुछ भी खड़ा ना रहे, अच्छे से सब कुछ पिस जाए। और देख सकते हैं आप, हमारी टेस्टी टेस्टी हरी धनिया की चटनी बनकर के तैयार हो गई है। इसे किसी कटोरी या बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और अच्छी तरीके से इस अपनी चटनी को मिक्सर जार से निकाल लीजिएगा। इसे छोटी सी धनिया की पत्ती से गार्निश कर लीजिएगा और लीजिए हमारी हरी धनिया की चटनी बनकर के तैयार हो गई है। वीडियो अच्छी लगी होगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसी और सारी टेस्टी रेसिपी इस धनिया की चटनी के साथ ट्राई कीजिए। ये वाला स्नैक्स लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।